हेलो दोस्तो वेल्टाम बेक टू मैं यूटूब चैनल दोस्तो बहुत लोगोंने मेरे को बोल रहे कि जो विंजो एप में KYC प्रॉब्लेम है तो इस प्रॉब्लेम को केसे सोलुसुन करें और किस तरह का मतलब ट्रीट लागाना चाहिए तो बहुत कॉमेंट आ रहा है कि बा पता रहे हैं तो मैं इस वीडियो में पूरा step by step आप लोगो बताऊंगा ताकि जो आप लोग का विंजो एप में KYC प्रॉब्लेम में इस प्रॉब्लेम को आप लोग आसानी से सोलुसुन कर सकते हैं तो फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है अभ से पलेफेंस किया करने हैं आपको दिन्दो एप को आपवेन कर लेना है ठीकिना पर जाथे चलव करते हैं मतलब ऐडिक करके आजाता है या कुछ लोगों को इस तरह का प्रोब्लेम आता है जिसकी गेम को प्ले करना चाहते है तो इस तरह का प्रोब्लेम आता है एड को आई सी ठीके ना तो बहुत लोगों का इस तरह का प्रोब्लेम भी आता है जिसमें मतलब फास्ट में ही वापन करते ही मतलब एड को आई सी आ तो इदर देखिए आसाम मतलब करेंट लिए मतलब क्यों इसी कॉंपलेट करने के लिए मांग रहे ठीक ना तो देखिए मैं आप लोगो को क्लिया नहीं बता हो ठीक ना यह जो प्रॉब्लम है यह कोई प्रॉब्लम नहीं यह विंजो एपने वाटोमेटिक लगा के रखा है अगर जिस स्टेट में बैन है जैसे की असलाम मतलब नहीं उसस्टेट में तो फिर के आप लोग प्रॉब्लम है उसकें आप लोग हो पहाऊ हुं noir sj a कंपलेट कर पाए ठीक है तो विश요 के लिए आज के वीडियो में हमें आप रोको बता हूंगा की आप लोग इस के वैसी को जिसके पास मतलब अधरकाड है वह केसे मतलब add qis की कर सकते इस फे 벌 है इस ङ। को और एक बात बाता है जैसे कि आप लोग के पास आधरकार्ट या पैंकार्ट जो भी है ठीक ना अभी तो फिलाल एड के वाइसी के लिए रिकोरी है जो आधरकट चाहिए ठीक ना अधरकट होने के बाद आप यहाँ क्योंप्लेट कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या कर आपको अगर आपको क्या करना है पहले एक काम करना पड़ेगा आपको क्या करना है उपड़कार्ट से बाद इस तरह का अजाएगा ठीक है तो उदर आपको क्या चैंल मिल रहा है देख सकते त्री डॉट टीक ना इसकी उपर आपको आना है तो इडिक प्रोफाइल के अंदर आने की बद आपको गाइस क्या करने पॉर जिस आदमी का आप अधर कर यूज करेंगे उसका नाम किया है ठीके ना सेम नाम आपको यहाँ डालना है यह जो विडियो न इरोर आजाए ठीक ना तो आपको करना है कि आपको जिस आदमी का आधर कर इदर वेरिफाइए करेंगे उस आदमी का नाम यहाँ भी डालना पड़ेगा क्यों इसी कॉम्प्लेट करने से पहले ठीक ना और आज का वीडियो जश्ट है उनलों के लिए है जिसके पास मतलब क करने की देने के बात क्या करने आपको निच्चे की तराफ आना और इदर एक ओप्शन असे देख सते आफ लोग लोग अपडेट ठीक ना यह आपडेट के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह का जाएगा तो इधर एक ओप्शन है देख सकते आप लोग यहां साफ साफ लिखा है कि अगर इसमें विद्ट करेंगे आधारकट वेरिफाय करेंगे आगर फेट डॉक्मेंट्स देंगे तो आपका जो विंजो एप है वो ब्लोक हो जाएगा मतलब पर्माइंट ब्लोक कर देगा यह विंजो वालों ने तो आप लोग को ये बात कर दें रखना है क्योंकि बहुत एकशर इसा करता है मतलब फेल डोकमेंस गूगुफ़ ट्रेवाइप करके आपका बाद में क्यों सि करता है तो एक यह दर क्यों सि strains करने के लिए आपको ाधरकाट तो लोह आफे आफसे नियुक्त में एधर का जो नमबर है उसके बात भाइस क्या करनें आपको यहां 對 करेंगे तो जो आपका अदर काट के साथ के साथ जो मोबाल निंग्वर लिंक है उसमें एक ओड़िपी जाएगा अधर काट के तरफ से ठीक ना तो उस विहां एंटर करने जैसे कि में अब में कर देता हो आझ को अ और आपका जो आधारकात में जो मतलब details है मतलब full name कि किसका नाम पर है सारी कि सारी इदर आ जाएगा ठीक है ना उसके बाद इस तरह गाएगा उसके बाद आपको क्या करना है allow की उपर आपको क्लिक करना है जैसे allow की उपर क्लिक करेंगे जाईस तो आपको दूसरा और एक पेज में लेके जाएगा ठीक ना तो देख सकते यहाँ successfully मेरा KYC complete हो गाया ठीक ना उसके बाद गाईस देख सकते यहाँ पूरा details आ गाया ठीक ना कुछ लोग तो बोलता है कि fact documents से हो जाएगा लेकिन इसमें fact documents से नहीं होगा और आपका उटा आपका जो विंजो ID है वो block होगा ठीक ना यह जो गलती है आप लोग मत करना है क्यों कि आपका विंजो ID block हो सकते है ठीक ना तो देख सकते मेरा अधरकार्ट में जो नाम सरी details यहाँ आ गाया ठीक ना मैं बलार करके रखा हो ताकि आप लोग को यह मेरे जो personal चीज है वो आप लोग को पता ना चले ठीक ना तो इस तरह का आपको करना है उसके बाद क्या करना ह आ जाएगा उर्जिनल वाला उसके बाद आपको confirm details की उपर क्लिक कर देना और यह जो आपका KYC है वो complete हो जाएगा ठीक ना तो मैं फिलाल करके दिखाता हूँ आप लोग को तो देख सकते हैं गाइस मैं जैसे confirm की उपर क्लिक किया तो यह got it मतलब KYC complete successfully हो गया ठीक ना इधर देखिए got it करके एक option आ गया ठीक ना तो इसके उपर आपको क्लिक करने है और got it कर देना ठीक ना तो आभी देखिए आपका KYC मतलब successful हो गया ठीक ना confirm your KYC इधर देखिए की नीचे की तरफ आ गया इधर देखिए आप लो confirm your KYC successful ठीक ना आप देख सेक्टेबुक की है बस आपका KYC complete successful हो गया तो आभी आपको पता क्योंसी चला या कि आपका KYC complete हुआ या नहीं ठीक ना तो आपको simply क्या करना चाहिए उपर की तरब जो लोगों है लोगों की हो गया नहीं दो खाया औरत बात मतने तो आप लोगों की आप लोग एक ही की आदर कर सकते कि अगे और अगर मोबाल में तीन चार पास दस आईडी है तो आप एक ही आधरकर्चे दस या बीस या सो विंजू को विरिफाइब कर सकते मतलब क्यों इसी विरिफाइब कर सकते कोई भी इस्यू नहीं आएगा क्योंकि मैं अल्ड़ी दो कर चुका हो ठीक ना दो आईडी में एक ही डु स्क्राइब करो क्योंकि मैं इसी तरह का हेलफूल वीडियो अपलोड करते रहता हूँ आज के लिए इतना ही ठेंक्यू सो माच मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक बाई जैहीन